योगी सरकार में मंतरी स्वाती सिंग एक बार फिर चर्चा में हैं इस बार की वज़ा सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही एक आडियो रिकॉर्डिंग है आडियो रिकॉर्डिंग में स्वाती सिंग कतित तौर पर एक शक्स से बात कर रही है जिसे शुकायत करते हुए सुना जा रहा है कि उनके पती दयाशंकर सिंग ने उनके साथ बदसलू की की है और जमीन हड़पने का भी मामला सामने आया है बातचीत के दोरां स्वाती सिंग कतित तौर पर उनके पती दयाशंकर सिंग पर उनके साथ बुरा वहवार करने और मारपीट करने का आरोप लगा रही है जब अब पर जबरस्ती करने का प्रयास किया तो उसमें पुलिस केस वगरा हुआ उसमें उनको पर चाशीक भी दाखिल हुई थी 2014 में इसके बाद तो तो सिंग कोफी मेरे को आप दिला सकते हैं क्या चाशीक अबरे मिल्कुल दे सकते हैं क्योंकि मुसे सारे पेपर्स चाहिए हुए कि क्या है मेरे थोड़ी स्थिती अलग है स्थिती अलग में अगर जैसे पता चलेगा तो आप मेरे को भी मारना पीटना बहुत करते हैं चीजे बहुत खराब हैं लेकिन मैं कभी यह नहीं चाहूंगे कि किसी भी इनॉसेंट रिएक्टी के साथ सबीर सब्सक्राइब मेरी तो आप से इसलिए और सान भूशी है कि आप ने अपने दम पे अपना राजी सी कहिए शुरू किया है इसमें उनका कोई योगदान नहीं है नहीं देखे एक चीज में आपको बता दो तारी दुनिया जानती है कि हम दोनों असन वाइस के क्या रिएशन चाहिए है ऐसे नहीं बतार आपको नाम इसमें चुरू मेरे नाम ही उसके करे हुँ तो आप मेर हकूरा रहा है हुआ वह दून चीज असे याुँ आ। मैरे इस चीज की हैं रह विरोगा रे चीज़रें ये ने ने तो अगवान से कहती हूं कि शहेड बगवान से कहती हूं कि मेरे साथ बहुत गलत हुआ है सजय कि अधिया शदी होगी उसकी तो भर्भाई मैं करी नहीं सकती हूं स्वाती सिंग कहती है कि उनका पती दयाशंकर सिंग उनके साथ मारपीट करता है इस बीच आडियो किलिप के संबन्द में स्वाती सिंग से बात करने की कोशिश की लेकिन उन्होंने बात नहीं की आपको बता दें कि स्वाती सिंग महिला और बाल विकास मंत्री हैं सरोजनी नगर विधानसाबा सीट से उम्मीदवारवी हैं जो उन्होंने 2017 में जीती थी स्वाती सिंग 2016 में तब सुर्खियों में आई थी जब दया शंकर सिंग ने बस्पा पर मुख मायवती के खिलाफ कुछ आपती जनक टिपने की थी इसके बाद नसीमुद्दीन सिद्धिकी के नेतुरत में बस्पा कारेकरताओं ने लखनों में भारी व्रोध प्रजशन कि जहां उन्होंने स्वाती सिंग और उनकी बेटी के खिलाफ टिपने की थी स्वाती ने मायवती समेथ बस्पा नेताओं के खिलाफ हज्रत गंज थाने में मामला दर्जु कराया था दयाशंकर सिंग को पार्टी से निश्काशित कर दिया गया और स्वाती को महिला विंका प्रमुख बनाया गया बाद में उन्होंने सरोजनी नगर सीट से चुनाब लड़ा और जीत हासिल की और दयाशंकर सिंग का निश्काशन वापस ले लिया गया फिलहाल वे अब पार की राजय काई के उपाध्यक्ष हैं बियोरो रिपोर्ट टाइम 24 न्यूज